Hey guys, welcome and welcome back to my channel. So आज का हमारा प्रॉब्लम है gas station. सो, इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट में हमें क्या दे रखा है, यहाँ पे हमें ना टोटल एन gas station दे रखे हैं जो कि कहाँ पे है, एक सर्कुलर राउट पे है। ओके, सो यहाँ पे जो अमाउंट ऑफ गैस आपको एट स्टेशन पे मिलेगा वो आपको कहाँ से मिलेगा, गैस आई से मिलेगा। ठीक है, गैस आई यानी आपको गैस एरे में देखना पड़ेगा कि एट स्टेशन पे आप कितना अमाउंट ऑफ गैस ले सकते हो। सो, यहाँ पे क्या दे रखा है कि सपोज आपके पास एक कार है जिसमें क्या है, आपका कार में एक टैंक है जिसमें अनलिमिटेड गैस आप फिल कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे क्या होगा कि आप अगर स्टेशन आई से स्टेशन आई प्लस वन पे मूव करना चाहते हो, यानी नेक्स्ट स्टेशन पे आप जाना चाहते हो, तो आपको ना टोटल गैस का जो अमाउंट लगेगा वो कॉस्ट आई से पता चलेगा कि इतना अमाउंट आपको लगेगा अगले स्टेशन तक जाने के लिए। ओके, सो यहाँ पे क्या करना है आपको, एक स्टेशन से, एक पार्टिकुलर स्टेशन से हो सकता है कि आपको अपनी जर्नी बिगिन करनी है और आपको क्या करना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस पाथ पे मूव कर जाना है। ठीक है, तो आप सारे स्टेशन पे मूव कर सको तो वो स्टार्टिंग पॉइंट आप कहाँ से चूज करते हो वो स्टार्टिंग पॉइंट आपको फाइंड करके देना है, अगर पॉसिबल है तो। अगर पॉसिबल नहीं है तो आप माइनस वन रिटर्न करोगे। और यहाँ पे दे रखा है कि ये गारंटीड है कि आपको एक यूनिक सॉल्यूशन मिलेंगे अगर पॉसिबल है तो। ठीक है, सो हम क्या करते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि प्रॉब्लम हमारा है क्या और हम कैसे इसे सॉल्व कर सकते हैं। सो यहाँ पे देख रहे हो आप, हमें क्या दे रखा है, दो हमें एक एरे दे रखा है, एक गैस एरे है और एक कॉस्ट एरे है, और ये आपका आउटपुट है कि इस इंडेक्स से क्या कर सकते हो आप, स्टार्ट कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, ये गैस है, यहाँ पे मैं लिखती हूँ, ठीक है, ये कॉस्ट है। सो वन ये मतलब है कि जीरोथ इंडेक्स पे जो स्टेशन है आपका, ये यहाँ पे आप क्या फिल कितना करवा सकते हो, वन अमाउंट में वन यूनिट ऑफ गैस आप क्या कर सकते हो, फिल करवा सकते हो। लेकिन अगले स्टेशन तक जाने के लिए आपको ना two unit of gas spend करना होगा। ठीक है, वन इंडेक्स पे आपका क्या है, फर्स्ट इंडेक्स पे आपका क्या है, टू यूनिट ऑफ गैस आप फिल करवा सकते हो, लेकिन अगले स्टेशन तक जाने के लिए आपको थ्री यूनिट ऑफ अमाउंट का गैस आपको क्या करना, स्पेंड करना होगा अगले स्टेशन तक जाने के लिए। इस तरह से यहाँ पे थ्री दे रखा है, ये आपको फोर दे रखा है, यहाँ पे four three five nine five six seventy and two, ये सेकेंड हो गया, third fourth fifth and sixth. ठीक है, तो आपको यहाँ से ना एक स्टार्टिंग पॉइंट चूज करना है, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से आप स्टार्ट करो, यहाँ से स्टार्ट करो। अब यहाँ से कोई भी पॉइंट एक आपको लेना है जहाँ से आप क्या कर सकते हो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, यानी ये पाथ आपका ना सर्कुलर है।
ठीक है, सर्कुलर राउट है ये आपका। सो, यहाँ पे क्या करना है, आपको मूव करना है। आप यहाँ से ऐसे मूव करोगे, ऐसे कर सकते हो, और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको करना है, ठीक है। और सारे पे आपको क्या करना होगा, मूव करना, सारे स्टेशन से होकर आपको गुजरना होगा। सो, आप यहाँ पे कौन सा वो इंडेक्स चूज करते हो, कौन सा स्टार्टिंग पॉइंट आप चूज करते हो, वो स्टार्टिंग पॉइंट आपको यहाँ पे डन करना होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम मान लेते हैं, सपोज हम यहाँ से अगर स्टार्ट करें, अभी मानते हैं, ठीक है, अभी क्या देख रहे हैं हम कि सपोज यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, तो इनिशियल में आपका कार में जो टैंक है, टैंक में आपका इनिशियल में क्या होगा, जीरो अमाउंट होगा गैस का। चलो यहाँ पे आप हो और यहाँ से आप स्टार्ट करते हो अपनी जर्नी, ओके। यहाँ से क्या करते हो आप, फिल करवा लेते हो वन, लेकिन यहाँ से अगले स्टेशन तक जाने के लिए ना आपको क्या करना पड़ेगा, टू यूनिट ऑफ गैस आपको क्या करना होगा, खर्च करना पड़ेगा। लेकिन आपके पास तो वन है, यानी आप माइनस में चले जाओगे, माइनस में चले जाओगे, जो कि पॉसिबल है क्या जाना नहीं है। तो ठीक है, हम यहाँ से स्टार्ट नहीं करेंगे, हम मान लेते हैं हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे फिर से स्टार्ट करेंगे तो हमारे पास अभी जीरो ही होगा, क्योंकि हम यहाँ से स्टार्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमें निगेटिव में मिल गया है, राइट। और अब यहाँ पे क्या है आपका टू है और ये थ्री है, यानी टू से हम स्टार्ट कर सकते हैं। इस फर्स्ट इंडेक्स से हम स्टार्ट करेंगे तो हमारा जो गैस का अमाउंट होगा ना टैंक में वो टू होगा, लेकिन हम स्पेंड हमें कितना करना पड़ेगा, माइनस वन करना पड़ेगा, यानी मतलब थ्री अमाउंट ऑफ यूनिट का गैस आपको क्या करना है, स्पेंड करना पड़ेगा, अ, पड़ेगा अगले स्टेशन तक जाने के लिए, ठीक है। सो अब ये अभी आपका निगेटिव में हो जाना है, आप पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि आपके पास दो है और तीन स्पेंड करना है तो माइनस में होगा, तो हम नहीं कर सकते। तो सपोज मान लेते हैं कि अब, अब हम अगले इंडेक्स से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं तो फिर से जीरो है टैंक, हम इधर से नहीं कर सकते। अब जीरो टैंक है हमारे पास, टैंक में जीरो यूनिट ऑफ गैस है, तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे ये थ्री हो जाएगा, फिल करोगे थ्री, लेकिन अगले स्टेशन तक जाने के लिए आपको ना फोर यूनिट ऑफ गैस आपको स्पेंड करना पड़ेगा। सो, कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते, क्योंकि ये भी निगेटिव में हो जाना है, राइट। आपके पास माइनस में होना है, जो कि पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है ना। सो, हम यहाँ से स्टार्ट नहीं करेंगे, हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ से हमने स्टार्ट करा, फिर यहाँ पे क्या है, फोर है, ठीक है, फोर है, हमने फिल करा, जीरो से अपना फोर हो गया, ये पॉसिबल नहीं था, ये पॉसिबल नहीं था, ये पॉसिबल नहीं था। अब हमने फोर यूनिट ऑफ गैस हमने फिल करा है अपने टैंक में। अब हम जर्नी स्टार्ट करेंगे यहाँ से, तो थ्री स्पेंड करना पड़ेगा, थ्री यूनिट हमें स्पेंड करना पड़ेगा, तो अपने पास बचेगा कितना, वन, राइट। हम अगले स्टेशन जा, जा सकते हैं, यहाँ से जा सकते हैं ना, तो चले जाएंगे, यहाँ पे आ गए हम। अब यहाँ पे हमें कितना करना पड़ेगा स्पेंड बताओ। अब पहले से आपके पास वन है और फाइव यहाँ पे आपको मिलेगा, यानी यहाँ से आपके पास वन बच गया था और फाइव आपको मिलेगा, टोटल आपके पास सिक्स हो गया, ठीक है।
लेकिन यहाँ पे आपको कितना स्पेंड करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको ना नाइन यूनिट गैस स्पेंड करना पड़ेगा अगले स्टेशन तक जाने के लिए, और आपके पास सिक्स है, तो यहाँ पे फिर से ये निगेटिव में हो जाएगा। यानी आप यहाँ से तो स्टार्ट किए थे सही से, ये अगले स्टेशन तक आप अच्छे से गए, लेकिन यहाँ पे आप क्या हो गए, बैंकरप्ट हो गए, यानी गैस आपका खत्म हो गया। सो, अब यहाँ से भी स्टार्ट नहीं कर सकते, हम समझ जाएंगे कि ये पॉइंट भी हमारा क्या है, सही नहीं है। हम अब मान लेते हैं हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे स्टार्ट करेंगे तो फाइव है और सिक्स है, ठीक है। फाइव अपने को मिलेगा, ये देखो ये पॉइंट आपने स्टार्ट करा था, यहाँ से आपके पास सिक्स था, फिर माइनस में आप चले गए, यानी ये पॉइंट जो आपने लिया था, ये स्टार्टिंग पॉइंट आपने लिया था, ये आपका सही नहीं था, तो ये पॉसिबल नहीं है। फिर हम चलो यहाँ से मान लेते हैं कि यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो जीरो प्लस फाइव होगा, ठीक है, और यहाँ पे सिक्स स्पेंड करना पड़ेगा, यानी फिर यहाँ पे हम माइनस में चले जाएंगे, यानी ये पॉसिबल नहीं है। तो ठीक है, हम अगले स्टेशन से स्टार्ट करेंगे, ये हमारा सही नहीं है। यहाँ पे आपको ना गैस टोटल सेवेंटी मिलेगा, ओके, गैस सेवेंटी मिलेगा, और ये क्या है, आपको टू स्पेंड करना है अगले स्टेशन, यानी यहाँ तक आने के लिए, ओके। तो अभी तक देखो इतनी जगह आपने देखा ना, इतनी जगह स्टार्ट किया, कहीं ना कहीं जाकर निगेटिव हो जा रहा है, यानी आपका जो है गैस खत्म हो जा रहा है, निगेटिव में चला जा रहा है, नहीं पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ से आपको एक मिलता है कि इधर से हम एक भी चूज नहीं कर सकते, ये चूज कर सकते हैं। अब ये चूज कर सकते हैं या नहीं, ये आंसर पॉसिबल है या नहीं है, या हो सकता है कोई आंसर ही पॉसिबल नहीं है, वो कैसे पता चलेगा कि कोई आंसर ही नहीं हो सकता यहाँ पे, कैसे? देखो टोटल गैस जो होना चाहिए ना, टोटल गैस आपके पास कितना है और टोटल कॉस्ट कितना लगा है, टोटल कॉस्ट या तो इक्वल या तो ये टोटल गैस ग्रेटर होना चाहिए कॉस्ट से, ताकि आप जो स्पेंड कर रहे हो ना उससे ज़्यादा रहेगा तभी तो आप ट्रेवल कर सकते हो ना, नहीं तो नहीं कर सकते हो। अगर ये है, ठीक है, ये अगर नहीं है तो हम समझ जाएंगे कि ये अगर कंडीशन हमारा फुलफिल नहीं हो रहा, यानी ये अमाउंट हम जब ऐड करेंगे, ये अमाउंट हम ऐड करेंगे एक साथ, ये अमाउंट हम ऐड करेंगे एक साथ, जब हमें ये कहीं पे मतलब ऐसा लगेगा कि टोटल गैस का जो अमाउंट है वो कम है टोटल कॉस्ट से, जितना हम खर्च करने वाले हैं और जितना हमें मिला है, खर्च का अमाउंट अगर ज़्यादा है तो हम समझ जाएंगे ये पॉसिबल ही नहीं आंसर, तो हम उसी टाइम क्या करेंगे, माइनस वन रिटर्न कर देंगे, ठीक है, माइनस वन रिटर्न कर देंगे। लेकिन अब अगर पॉसिबल है, अगर ये ग्रेटर है इससे, अगर ये टोटल गैस आपका ग्रेटर है टोटल कॉस्ट से या इक्वल भी है, तो हम समझ जाएंगे कि हमारा एक आंसर तो पॉसिबल है, राइट, क्योंकि आपको स्टेटमेंट में दे रखा है अगर पॉसिबल है आंसर तो पक्का है कि एक यूनिक सॉल्यूशन तो होगा। तो यहाँ पे आप किसको कंसिडर करोगे आंसर, अगर यहाँ, यहाँ पे आपका पॉसिबल है तो, तो ऑब्वियसली होगा कि यहाँ से जहाँ से भी हमने स्टार्ट करा कहीं ना कहीं पे जाके हम निगेटिव पॉइंट पे हो रहे, अब एक ही आंसर हमारा यहाँ पे बचा है ये, तो यही आंसर हो सकता है।
ठीक है, यही आंसर होगा सिक्स। तो आंसर भी यहाँ पे देखो सिक्स है। ये आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे पॉसिबल है या नहीं आंसर, तो आप इसको ऐड कर लो, one plus two three, three plus three six, six plus four ten, ten plus five fifteen, twenty, twenty plus seventy ninety, ninety हो गया। और ये हमारा कितना है, two three five, five four nine, nine three twelve, twelve nine twenty one, twenty one plus one six, twenty seven, twenty nine. भाई कॉस्ट ट्वेंटी नाइन लग रहा है टोटल, अपने पास टोटल गैस का अमाउंट कितना है, नाइन्टी है, तो पॉसिबल है आंसर। हमने इधर देखा, हमने कहीं पे भी स्टार्ट करा तो हम जाके निगेटिव हो जा रहे हैं, लेकिन ये एक पॉइंट अकेला अब बचा है हमारे पास चॉइस, तो यही आंसर होगा ही, तो आंसर हम ये डन कर देंगे। तो यही चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, हम ना इस एग्जाम्पल के लिए देखते हैं कि जो हमने यहाँ पे सोचा है क्या वो है क्या पॉसिबल। तो one two three four five है, okay, three four five one two, ये zero one two three index है आपका, ओके। हम क्या करते हैं, एक हम वेरिएबल ले लेंगे, total gas zero, total cost आपके पास जीरो, ठीक है, और आप करंट आपके पास गैस कितना बचता है वो, ठीक है, ये इनिशियल में जीरो रखते हैं। और हम एक हम स्टार्टिंग इंडेक्स ले लेंगे, कहाँ से हम इंडेक्स कर सकते हैं स्टार्टिंग, ठीक है, ये इनिशियल में जीरो लेते हैं। अब टोटल गैस में हम क्या करेंगे, यहाँ पे वन, ये गैस का अमाउंट है और ये कॉस्ट है। तो सपोज अब मान लेते हो कि आप यहाँ पे स्टार्ट करते हो तो टोटल गैस आपका क्या होगा, वन होगा, टोटल कॉस्ट कितना होगा आपका, थ्री होगा, और करंट गैस आपका कितना हो जाएगा, करंट गैस बोले तो कैसे, तो आपके पास आपने ये फिल करवाया टैंक में, ठीक है, टैंक में आपने कितना फिल करवाया, वन फिल करवाया, लेकिन थ्री स्पेंड कर रहे हैं, यानी करंट गैस आपके पास माइनस टू बचेगा। ये आप मान लो, ये पॉसिबल नहीं है लेकिन यहाँ पे मान लेते हैं हम माइनस टू है। अब हम ना चेक करेंगे क्या हमारा करंट का गैस का जो वैल्यू है क्या वो निगेटिव है क्या, ये क्या निगेटिव है, लेस देन जीरो है क्या, हाँ लेस देन जीरो है, यानी ये तो अपना स्टार्टिंग इंडेक्स नहीं हो सकता है। तो हम मान लेते हैं कि अगला इंडेक्स हमारा क्या होगा, वन, ये अपना हो सकता है क्या स्टार्टिंग इंडेक्स। चलो ये नहीं है पॉसिबल है, हम यहाँ से देखेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, गैस टोटल गैस में हम प्लस टू कर देंगे और यहाँ पे प्लस फोर कर देंगे। टोटल कॉस्ट अभी तक गैस अपने पास तीन है और टोटल सेवन अपना कॉस्ट लगा है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर क्या होगा कि करंट गैस कितना होगा, करंट गैस आपने ये फिल करवाया है, देखो ये फिर से आप जीरो कर लोगे, जैसे आगे हम समझ आएंगे कि स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो नहीं होगा वन होगा, तो हम करंट इंडेक्स, करंट गैस को फिर से जीरो कर लेंगे, ठीक है, फिर से हम इसको जीरो कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे फिर से इसका क्या है अपना जीरो हो गया। अब टू गैस आपने फिल करवाया और फोर आपने स्पेंड कर लिया, टू आपने फिल करवाया, फोर स्पेंड कर लिया, यानी माइनस टू। फिर से ये निगेटिव आ गया, लेस देन जीरो। हम समझ जाएंगे कि ये भी अपना स्टार्टिंग इंडेक्स पॉसिबल नहीं है, तो हम मानेंगे कि अगला अपना होगा। तो हम क्या करेंगे, करंट गैस को फिर से जीरो मान लेंगे और अन-, अगला इंडेक्स इसमें अपडेट कर देंगे। और यहाँ पे क्या करेंगे, हम थ्री को ऐड करेंगे कि टोटल गैस अभी थ्री हुआ है और ये अपना फाइव हुआ है। ओके, कर लिया। अब यहाँ पे हम स्टार्ट अगर करते हैं तो थ्री, अ, हम, हम क्या करेंगे, फिल करेंगे और माइनस फाइव यहाँ पे स्पेंड करेंगे, तो माइनस टू, फिर से ये निगेटिव हो गया, जो कि हम ये इंडेक्स, इसका मतलब है कि ये अपना पॉसिबल नहीं है। तो अब हम अगले इंडेक्स से देखेंगे, अगले इंडेक्स देखेंगे तो अगला इंडेक्स क्या होगा, थ्री होगा, ठीक है, थ्री होगा, थ्री होगा तो फोर यहाँ पे टोटल गैस मिलेगा और वन आप स्पेंड करोगे। ओके, और करंट गैस क्या होगा, यहाँ पे फोर है, राइट, फोर है यहाँ पे, आपने स्पेंड करा, थ्री है, क्या ये आपका निगेटिव है क्या, नहीं है, तो ओके स्टार्टिंग इंडेक्स थ्री ही रहने देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे फाइव मिलेगा, फाइव ऐड करेंगे और यहाँ पे फिर टू कॉस्ट लगेगा, ठीक है। तो करंट इंडेक्स पहले से करंट गैस थ्री बचा हुआ है हमारा, थ्री में ऐड करेंगे हम फाइव माइनस टू यानी टोटल सिक्स, ये हो गया। अच्छा, अब ये खत्म हो गया है, तो स्टार्टिंग इंडेक्स थ्री मिला है। देखो इधर जितना भी आपने देखा, इधर तीन, आ, इधर जीरो वन टू इंडेक्स तक जितना भी देखा निगेटिव मिला, लेकिन यहाँ से पॉजिटिव मिला है, तो यहाँ से पॉजिटिव मिला है और हमने यहाँ तक देखा है। अब देखो, अब आप क्या करोगे, चेक करोगे क्या टोटल कॉस्ट जो है और टोटल गैस जो है, इन दोनों का अमाउंट कितना है। One plus two three, three plus three, ten, ten plus four आपका होगा fourteen, fourteen plus five nineteen, और ये कितना हो गया, अ, seven plus twelve, twelve three, अ, फिफ्टीन। ओके, तो यानी टोटल जो अमाउंट है गैस का नाइनटीन है और कॉस्ट अपना स्पेंड कर रहे हैं हम कितना लगा रहे हैं, फिफ्टीन यूनिट लगा रहे हैं। तो यानी हम इसमें कर सकते हैं, हमारा आंसर पॉसिबल है। तो आंसर कौन सा पॉसिबल है, तो देखो यहाँ पे क्या, यहाँ तक तो निगेटिव मिला और यहाँ से आपको पॉजिटिव मिलना स्टार्ट हो गया, यहाँ से पॉजिटिव, यहाँ पे पॉजिटिव, और इधर जितना भी आओगे आप इधर निगेटिव ही मिला था, यानी ये आपका जो होगा ये आपका आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि अब आपको पता चल गया कि आंसर पॉसिबल है और इन दोनों जगह पे आपको पॉजिटिव मिला है, ठीक है। तो हम इस पॉइंट को लेंगे क्योंकि यहाँ से हमको आगे पॉजिटिव ही मिला है, आगे कोई निगेटिव नहीं मिला है, तो हम इसको कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। हम क्या क्या करते हैं, अब टू थ्री फोर पे देख लेते हैं, ये टू थ्री फोर गैस मीन थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। Two three four three four three, अब यहाँ पे ये गैस है, ये आपका क्या है, कॉस्ट है। तो यहाँ पे आप क्या हो, टू है आपका और थ्री स्पेंड करोगे, माइनस वन में चले जाओगे, यानी ये आपका पॉसिबल नहीं है, तो आप यहाँ से कंसिडर करोगे। तो यहाँ पे भी आपको निगेटिव मिलेगा, ठीक है, और यहाँ पे आपको पॉजिटिव मिलेगा यहाँ से। ओके, ठीक है, पहले देखते हैं कि पॉसिबल है कि नहीं है। वो कैसे पता चलेगा, two plus three plus four यानी आपका नाइन, और यहाँ पे three plus four plus three ten. तो कॉस्ट आपका ज़्यादा है गैस टोटल से, यानी ये पॉसिबल ही नहीं है। जितना आमदनी नहीं उतना खर्चा करोगे तो ये पॉसिबल है क्या, नहीं है ना। तो यहाँ पे ये क्या है, गैस बोल सकते हो आमदनी है अपना और कॉस्ट खर्च है। तो जितना आपके पास रहेगा उतना ही तो कर पाओगे ना, उसे ज़्यादा तो नहीं कर सकते, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब यहाँ पे आंसर हमारा हो ही नहीं सकता। यहाँ पे अगर ये है भी तो पहले हम चेक कर लेंगे, यहाँ पे हमें पॉजिटिव मिला है, इधर निगेटिव मिला है। हम मान भी सकते थे कि अगर ये हो सकता है कि हमारा ये हैंडल कर सकता था, लेकिन पहले हम चेक कर लेंगे पॉसिबल है कि नहीं है। पॉसिबल ही नहीं है, यानी माइनस वन रिटर्न कर दो यहाँ पे, तो माइनस वन है इसका आंसर। तो अब कोड पे आते हैं हम। तो देखो यहाँ पे हमने क्या किया है, एक लोएस्ट इंडेक्स जीरो से स्टार्ट किया है कि चलो ये अपना इंडेक्स है। टोटल गैस जीरो ले लिया, टोटल कॉस्ट जीरो ले लिया, एन ले लिया गैस का साइज यानी एरे का साइज, करंट गैस अपना जीरो ले लिया। फॉर लूप हमने यूज़ किया है। टोटल टोटल गैस में हम गैस आई का अमाउंट डालेंगे, कॉस्ट टोटल कॉस्ट में हम कॉस्ट आई डालेंगे, और करंट गैस में क्या लेंगे, करंट गैस जो पहले से है plus gas I minus cost I, ठीक है। हम चेक कर लेंगे क्या ये लेस देन जीरो है क्या, यानी कम है क्या, यानी यहाँ पे हम स्टार्ट नहीं कर सकते क्या, तो नहीं कर सकते। तो लोएस्ट इंडेक्स को हम आई प्लस वन से मानेंगे, यानी स्टार्टिंग इंडेक्स हम मानेंगे आई प्लस वन पे, ठीक है। और करंट गैस को फिर से हम जीरो कर देंगे। फिर हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि जो टोटल गैस मिला है क्या वो greater than equals to total cost है क्या, अगर है तो आप लोएस्ट इंडेक्स जो मिला है ना उसको रिटर्न करो, अदरवाइज माइनस वन रिटर्न करो। ओके, तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर देना, क्योंकि आप ना सेवेंटी से लेकर एट्टी परसेंट लोग ना नहीं सब्सक्राइब तो करते नहीं हो, अब लाइक भी नहीं करते हो, तो प्लीज़ लाइक करना, ठीक है, और शेयर भी करना। चलो बाय।